स्वागत है आपका the master prakash classes में। हम लोग खंड शिक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे थे, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने अनेक विषयों के सुपर फास्ट रिवीजन किए हैं और आज से हम लोग अपना विज्ञान का रिवीजन करने वाले हैं, जिसमें हम लोग विज्ञान के 2000 प्रश्न लगाएंगे। ये 2000 प्रश्न ऐसे होंगे जो बार-बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और अगर आप इन्हीं 2000 प्रश्नों का अध्ययन कर लेते हैं तो आपका साइंस में कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो चलिए बिना कोई देर किए आज का हम लोग पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान। जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जनक एक ही व्यक्ति हैं, कौन है? अरस्तु। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग लैमार्क और ट्रेबिरेनस ने किया था। लैमार्क कहाँ के थे? आपके फ्रांस के थे। और ट्रेबिरेनस कहाँ के थे? जर्मनी के थे। तो जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग लैमार्क और ट्रेबिरेनस ने किया था। जैव विकास का सिद्धांत ये किसने दिया था? तो जैव विकास का जो सिद्धांत है वो आपके इन्हीं लेमार्क ने दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो जो चिकित्सा शास्त्र है उसके जनक हम लोग हिप्पोक्रेटस को मानते हैं। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो वनस्पति विज्ञान के जनक आपका थियोफ्रेटस हैं। तो फ्रियो थियोफ्रेटस आपके वनस्पति विज्ञान के जनक हैं। रसायन विज्ञान के जनक किसे माना जाता है? तो रसायन विज्ञान के जनक आपका लेवेजियर हैं। तो लेवोजियर आपके रसायन विज्ञान के जनक हैं, वनस्पति विज्ञान के थियोफ्रेटस हैं और चिकित्सा विज्ञान के हिप्पोक्रेटस हैं। इन तीन नामों को आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानव के विकास, मानव के इतिहास, मानव की परंपराओं, इन सब के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? तो इन सब के अध्ययन को हम लोग एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। तो एंथ्रोपोलॉजी आपके मानव के विकास, मानव के इतिहास और मानव की परंपराओं के अध्ययन को कहा जाता है। ग्रहों के सॉरी गैसों के विसरण का नियम किसने दिया था? तो गैसों के विसरण का नियम आपके ग्राहम ने दिया था, इसको भी याद रखिएगा। ग्रहों की गति किसने बताई थी? तो जो ग्रहों की गति है, आपके जितने भी आठ ग्रह हैं उनकी गति से संबंधित जो नियम दिए थे वो केपलर ने दिए थे। तो केपलर ने क्या दिया था? ग्रहों की गति के नियम। और E बराबर एम सी स्क्वायर, ये तो आपने फार्मूला पढ़े ही होगा आपने हाई स्कूल में। ऊर्जा और द्रव्यमान के बीच में संबंध बताने वाला जो समीकरण है E बराबर एम सी स्क्वायर, ये किसने दिया था? तो ये आपके आइंस्टीन ने दिया था। जड़त्व का नियम किसने बताया है? तो जड़त्व का नियम आपके गैलीलियो ने बताया है। गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया था? तो गुरुत्वाकर्षण तो हाई स्कूल में आपने बहुत ही अच्छे से पढ़ा होगा, किसने बताया था? न्यूटन ने बताया था। प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत किसने दिया है? ये भी आपके हाई स्कूल की ही बुक का सारे क्वेश्चन हैं। तो प्राकृतिक वर्ण यानी प्रकृति ही चयन करती है, ये सिद्धांत आपके डार्विन ने दिया था। ठीक है। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया? तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत ह्यूगो डी व्रीज ने दिया था। तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत ह्यूगो डी व्रीज ने दिया था। क्योंकि हम लोग रिवीजन कर रहे हैं इसलिए इनके बारे में डिटेल में नहीं पढ़ना है, सिर्फ हमें क्वेश्चन ही पढ़ना है। आप प्रश्न को ध्यान से सुनते रहिए, आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा और आपके परीक्षा के सारे प्रश्न इन्हीं में से कोई ना कोई प्रश्न आपको मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेचुरल सिलेक्शन, तो नेचुरल सिलेक्शन आपके प्रकृतिवाद से ही संबंधित है, तो ये प्रकृतिवाद का सिद्धांत जो है डार्विन ने ही दिया था। विकास का सिद्धांत किसने दिया है? तो जो विकास का सिद्धांत है यही आपका नेचुरल सिलेक्शन भी कहलाता है, तो ये आपके चार्ल्स डार्विन ने ही दिया था। अनुवांशिकी के जनक कौन है? अनुवांशिकी के जनक आपका मेंडल को कहा जाता है, ग्रेगर जॉन मेंडल। तो ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। और ये मेंडल जो आपके थे, ये हाई स्कूल की बुक में आपने पढ़ा होगा कि मेंडल ने अपना प्रयोग किस पर किया था, तो मेंडल ने जो अपने प्रयोग किए थे वो मटर के पौधों पर किए थे। तो अनुवांशिकी के जनक कौन है? मेंडल हैं। और मेंडल ने सबसे पहले अपना प्रयोग किस पे किया था? मटर के पौधों पे किया था। अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी ये शब्द किसने कहा था? तो अनुवांशिकी इस शब्द का सबसे पहले, पहले प्रयोग किसने किया था? तो डब्ल्यू वाटसन ने इस शब्द का पहले प्रयोग किया था। तो अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी किसने कहा था? डब्ल्यू वाटसन ने कहा था। अनुवांशिकी कहाँ से उत्परित होती है, यानी अनुवांशिकी किससे संबंधित है? तो आपके शरीर में जो क्रोमोसोम पाए जाते हैं उसी से अनुवांशिकी संबंधित है। तो अनुवांशिकी का जो आधार होता है वो क्या होता है? क्रोमोसोम होता है। सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग इन्हीं के नाम पर जोहानसन ने किया था। तो जोहानसन ने ही अपने नाम पर इसका नाम क्या रखा है? जीन। जीन कहाँ पर होते हैं? तो जीन आपके गुणसूत्रों में होते हैं, ये तो पता ही होगा। जीन कहाँ होते हैं? गुणसूत्रों पे ही होते हैं। एक जीन एक एंजाइम, ये सिद्धांत किसने दिया था? तो एक जीन एक एंजाइम, ये सिद्धांत आपके बीडल और टैटम ने दिया था। तो बीडल और टैटम ने कौन सा सिद्धांत दिया था? एक जीन एक एंजाइम। खून का रंग कैसा होता है? तो खून का रंग लाल होता है, ये तो सबको पता है। लेकिन लाल क्यों होता है? लाल इसलिए होता है क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है और ग्लोबिन नाम का जो प्रोटीन होता है वो आपका लाल होता है। तो ग्लोबिन एक प्रोटीन होता है और वो लाल होता है। हीमोग्लोबिन नाम का प्रोटीन आपके खून में पाया जाता है, इसलिए खून का जो रंग होता है वो लाल होता है। हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला तत्व कौन सा होता है? तो हीमोग्लोबिन में हमारा आयरन पाया जाता है और आयरन को ही हम लोग लोहा कहते हैं। तो हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है? आपके खून में पाया जाता है, यानी आपके रक्त में पाया जाता है। तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि रक्त में कौन सा तत्व पाया जाता है? रक्त में आपका लोहा या आयरन पाया जाता है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हीमोग्लोबिन किस प्रकार का यौगिक होता है? तो आपको पता होना चाहिए हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन होता है। हीमोग्लोबिन क्या है? प्रोटीन है। और हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। खून का थक्का नहीं जमता है तो किस रोग में नहीं जमता है? तो जिन व्यक्तियों को हीमोफीलिया लोग रोग होता है, तो ऐसे व्यक्ति जिन्हें हीमोफीलिया रोग है, ऐसे व्यक्तियों में खून का थक्का नहीं जमता है। तो हीमोफीलिया रोग वाले व्यक्तियों को रक्त का थक्का नहीं जमता है। शरीर के अंदर रक्त नहीं जमने देता है, ऐसा कौन सा तत्व तो हमारे शरीर के अंदर पाया जाता है? तो हमारे शरीर के अंदर हिपेरिन नाम का प्रोटीन पाया जाता है। हिपेरिन नाम का प्रोटीन पाया जाता है। यही हिपेरिन नाम का प्रोटीन शरीर के अंदर रक्त को नहीं जमने देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो हिपेरिन पाया जाता है ये आपका कहाँ उत्पादित होता है, यानी यानी कि कहाँ पर बनता है? तो हिपेरिन नाम का प्रोटीन हमारे यकृत में बनता है, यानी कि लीवर में बनता है। तो हिपेरिन काम क्या करता है? ये शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देता है। ये बनता कहाँ है? यकृत में बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रक्त के अध्ययन को क्या कहा जा क्या कहलाता है? तो जो रक्त का अध्ययन होता है उसे हम लोग हेमोटोलॉजी कहते हैं। हेमोटोलॉजी हमारा रक्त का अध्ययन कहलाता है। रक्त का थक्का बनने में कौन सा विटामिन सहायता करता है? तो रक्त का थक्का बनने में विटामिन के सहायता करता है। इसके अलावा रक्त का थक्का बनने में आपके प्ले प्लेटलेट्स भी मदद करते हैं। तो रक्त का थक्का बनने में विटामिन के और प्लेटलेट्स मदद करते हैं। यही जो प्लेटलेट्स आपके रक्त में पाए जाते हैं, इनकी मृत्यु कहाँ होती है? तो प्लेटलेट्स की मृत्यु आपके प्लीहा में होती है। अगला ही क्वेश्चन भी है कि रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो इसको अभी हम लोग ऊपर पढ़ भी चुके हैं कि रक्त का थक्का जमने के लिए कौन सा विटामिन सहायक होता है? विटामिन के सहायक होता है। तो रक्त का थक्का जमने के लिए विटामिन के यहाँ पर सहायक होता है, ठीक है। और इसके अलावा रक्त का थक्का जमने के लिए कौन सहायक होता है? प्ले, प्लेटलेट्स सहायक होता है। प्लेटलेट्स की मृत्यु कहाँ होती है? प्लीहा में होती है। ये आपके वन लाइन प्रश्न है और ऐसे प्रश्न हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आप सिर्फ इसको एक बार ध्यान से सुनते रहिए, आपका पूरा रिवीजन होता रहेगा। पीतल के बर्तन के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? तो ये तो एक करंट का क्वेश्चन आ गया, इसमें कोई साइंस का कोई मतलब तो है नहीं कि पीतल के बर्तन आपके मुरादाबाद में बनते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, रुधिर का तरल भाग क्या कहलाता है? तो जो रुधिर होता है उसका तरल भाग हमारा प्लाज्मा कहलाता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। रक्त में प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है? तो जो रक्त होता है उसमें प्लाज्मा आपका साठ प्रतिशत होता है और बाकी के चालीस परसेंट जो होता है रक्त कणिकाएँ होती हैं, आपके लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं, श्वेत रक्त कणिकाएँ होती हैं और प्लेटलेट्स होते हैं, ये चालीस परसेंट होते हैं और रक्त में प्लाज्मा आपका साठ परसेंट होता है। पदार्थ की चतुर्थ अवस्था कौन सी होती है? तो पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव, गैस और चौथी अवस्था भी मानी जाती है। ये चौथी अवस्था इसी प्लाज्मा को कहा जाता है। रक्त में कौन सी धातु पाई जाती है? ये हम अभी पढ़ चुके हैं, रक्त में लोहा पाया जाता है। ब्लड बैंक किसे कहते हैं? तो हमारे शरीर का ब्लड बैंक किसे कहते हैं? तो हमारे शरीर का ब्लड बैंक प्लीहा को कहते हैं, ठीक है। आरबीसी की कब्रगाह कौन सा है? रेड बोन कॉर्पलस, यानी कि लाल रक्त कणिकाएं, इसकी कब्रगाह यानी कि आरबीसी नष्ट कहाँ पर होती हैं या मृत कहाँ पर होती हैं? तो आरबीसी आपके इसी प्लीहा में मृत होती हैं, इसलिए प्लीहा को आरबीसी की कब्रगाह कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्लड बैंक को ब्लड बैंक में रक्त को कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर सुरक्षित रखा जाता है? तो ब्लड बैंक में रक्त को 40 डिग्री फ़ारेनहाइट, तो 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पर सुरक्षित रखते हैं। ये डिग्री सेल्सियस नहीं है बल्कि फ़ारेनहाइट है। तो 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पर हम ब्लड बैंक में रक्त को सुरक्षित रखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। रक्त समूह कितने प्रकार के होते हैं ये तो पता ही होगा, ए बी और ए बी और ओ, ये आपके रक्त समूह होते हैं। आर एच फैक्टर किससे संबंधित है? तो आर एच फैक्टर आपके रक्त में ही पाया जाता है और सबसे पहले ये बंदरों में खोज किया गया था और आर एच फैक्टर आपके रक्त से संबंधित है। रक्त को छानता कौन है, यानी रक्त को शुद्ध कौन करता है? तो रक्त को शुद्ध आपका वृक्क करता है। आपके शरीर में जो किडनी पाई जाती है उसी को वृक्क कहते हैं। और वृक्क का क्या कार्य होता है? रक्त को शुद्ध करना। रक्त को शुद्ध करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो रक्त को शुद्ध करने की प्रक्रिया आपके वृक्क में होती है और वृक्क में ये जो प्रक्रिया होती है इसे डायलिसिस कहते हैं। तो डायलिसिस के कारण ही रक्त शुद्ध होता है। और यह क्रिया कहाँ पर होती है? ये क्रिया आपके वृक्क यानी किडनी में होती है। मूत्र का निर्माण कौन करता है? तो आपके जो मूत्र का निर्माण होता है वो आपका वृक्क ही करता है, यानी किडनी ही करता है। वृक्क का भार कितना होता है, यानी किडनी का भार कितना है? तो जो किडनी का भार है वो 140 ग्राम है। वन लाइनर प्रश्न है, आप ध्यान से पढ़ते रहिए, इसी प्रश्नों में से आपका कोई ना कोई प्रश्न मिल जाएगा। मानव गुर्दे, गुर्दे को किडनी ही कहते हैं, किडनी मतलब वृक्क में बनने वाली पथरी कौन सी होती है? तो जो हमारी किडनी में पथरी बनती है, बहुत सारे लोगों को ये बीमारी होती है, असल में वो कैल्शियम ऑक्सलेट ही होती है। तो कैल्शियम ऑक्सलेट का इकट्ठा होकर किडनी के रूप में हमारे, सॉरी पथरी के रूप में हमारे किडनी में इकट्ठा हो जाती है। कभी-कभी गलती हो जाती है तो कोई बात नहीं। तो जो पथरी बनती है वो असल में क्या होती है? कैल्शियम ऑक्सलेट होती है। इकट्ठा कहाँ पर होती है? किडनी में इकट्ठा होती है, यानी आपके वृक्क में इकट्ठा होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? तो रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन सबसे पहले विलियम हार्वे ने किया था। तो विलियम हार्वे ने आपके सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किया था। आगे बढ़ते हैं। शरीर, शरीर से हृदय की ओर जाने वाली रक्त वाहिनी, रक्त नलिकाओं को क्या कहते हैं? रक्त वाहिनियाँ या रक्त नलिकाओं को क्या कहते हैं? तो जाना कहाँ है? शरीर से किसकी ओर जाना है? हृदय की ओर। तो शरीर से हृदय जाएंगे तो उसको हम लोग सिरा कहते हैं, ठीक है। शरीर से हृदय की ओर जाएंगे तो उसको हम लोग सिरा कहेंगे। और जब इसका उल्टा चलेगा यानी कि हृदय से कहाँ जाना है? शरीर में जाना है। तो जब हृदय से शरीर में जाना होता है तो उसको क्या कहते हैं? धमनी कहते हैं। याद रखिएगा, सिरा कब होता है? जब हमारा शरीर से हृदय की ओर जाते हैं। धमनी कब होता है? जब हृदय से शरीर की ओर जाते हैं, ठीक है। हृदय की धड़ हृदय की जो धड़कन होती है उसको कौन नापता है, किस यंत्र से नापा जाता है? तो जो हृदय की धड़कन होती है उसे हम लोग पेस मेकर के द्वारा नापते हैं। तो पेस मेकर से क्या नापा नापा जाता है? हृदय की धड़कन। जार्विक सेवन क्या है? तो जार्विक सेवन एक कृत्रिम हृदय है। तो कृत्रिम हृदय बनाया गया है जिसका नाम है जार्विक सेवन। पित्त क्या होता है? तो पित्त एक क्षारीय पदार्थ होता है। पित्त एक क्षारीय पदार्थ होता है जो हल्के पीले रंग का होता है। पित्त एक क्षारीय पदार्थ होता है जो हल्के पीले रंग का होता है, आपके भोजन के पाचन में उपयोगी होता है। पित्त की पीएच वैल्यू कितनी होती है? तो जो पित्त होता है उसका, चूंकि वो क्षारीय पदार्थ होता है इसलिए उसकी पीएच वैल्यू सात से ऊपर ही होगी, तो इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है? सेवन पॉइंट सेवन। तो पित्त में जो पीएच वैल्यू होती है वो सेवन पॉइंट सेवन होती है।
पित्त कहाँ से स्रावित होता है? पित्त आपका यकृत से स्रावित होता है, यानी यकृत से निकलता है। पित्त यकृत से निकलता है, इसका मतलब यह है कि पित्त बनता कहाँ पर है? आपके यकृत में बनता है। और इकट्ठा कहाँ पर रहता है? एक पित्ताशय में इकट्ठा रहता है। इसको भी यहीं पर पढ़ लेते हैं। पित्त जमा कहाँ रहा कहाँ पर रहता है? पित्ताशय में इकट्ठा रहता है। बनता यकृत में है, इकट्ठा कहाँ होता है? पित्ताशय में। और इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है? 7.7। ये एक क्षारीय होता है। किस रंग का होता है? हरे और पीले रंग का होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यकृत, जिसको हम लोग लीवर भी कहते हैं, में भंडारित रहता है कौन सा विटामिन? तो यकृत में आपका विटामिन ए भंडारित रहता है, यानी विटामिन ए इकट्ठा रहता है कहाँ पर? यकृत में। ये जो है यकृत यानी लीवर के बहुत से इंपॉर्टेंट काम हैं, उसी के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ रहे हैं। हाइड्रोफोबिया रोग किसके कारण होता है? तो हाइड्रोफोबिया जो आपका रोग होता है वो कुत्ते के कारण होता है। कुत्ते जब आपको काट लेते हैं तो रेबीज़ आपके शरीर में फैल जाता है और उसी से आपको रोग हाइड्रोफोबिया होता है। हाइड्रोफोबिया रोग में किसके कारण होता है, यानी कि जीवाणु है कि विषाणु है या किसके कारण होता है? तो हाइड्रोफोबिया जो है आपके विषाणु के कारण होता है। और क्यों होता है? कुत्ते के काटने के कारण। तो कुत्ते काटने के कारण विषाणु आपके शरीर के अंदर चले जाते हैं, इसलिए आपको हाइड्रोफोबिया रोग हो जाता है। अब आगे पढ़ते हैं कि इस विषाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो जो विषाणु को खोज है वो सबसे पहले इवानोव्स्की ने की थी। इवानोवस्की ने सबसे पहले विषाणु को खोज किया था। विषाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है? ये भी अगला प्रश्न है। विषाणु के बारे में पढ़ रहे हैं तो पूरा ही पढ़ लेते हैं। तो विषाणुओं का जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? विषाणुओं का जो अध्ययन होता है वो वायरोलॉजी कहलाता है। वायरोलॉजी क्या है? विषाणुओं का अध्ययन। रानीखेत बीमारी, रानीखेत ये भी एक प्रकार की वीरम बीमारी है। ये किस प्रकार की बीमारी है? आपके वायरस से होने वाली बीमारी है। तो रानीखेत बीमारी आपके वायरस से होने वाली बीमारी है। विषाणुओं का अध्ययन वायरोलॉजी कहलाता है। विषाणुओं की खोज इवानोव्स्की ने की थी। हाइड्रोफोबिया रोग एक विषाणु के द्वारा होता है और कुत्ते के काटने से होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जंतुओं में फुट एंड माउथ रोग होता है। जंतुओं का एक रोग है जिसको नाम है फुट एंड माउथ रोग। ये किसके कारण होता है? तो ये भी विषाणुओं के ही कारण होता है। किस विषाणु के कारण होता है ये याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। विषाणु कारण होता है या जीवाणु कारण होता है, बस इतना ही हमें याद रखना है। तो फुट एंड माउथ रोग विषाणुओं के कारण होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जो कवक होते हैं उन कवकों का अध्ययन हमारा माइकोलॉजी कहलाता है। तो कवक का अध्ययन कहलाता है माइकोलॉजी। तो तो आज की वीडियो के लिए हम बस इतना ही रखते हैं और बारी बाकी की सारी चीज़ें हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तो अगर कोई गलतियां हो गई हों तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद।